हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेनू और आज मैं आपके लिए लेकर रही हूँ bhindi masala bharwa, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो bhindi masala bharwa बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है पाँच छः हरी मिर्च, दस पंद्रह लहसुन की कलियाँ, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सरसों है, पीला सरसों। इसको हमने सील बट्टे पे पीस लिया है। ये देखिए, आप चाहें तो मिक्सर में भी पीस सकते हैं। यहाँ पे हमने ऐड किया है आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चुटकी मैंने यहाँ पे ऐड किया है लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया ऐड किया है। इसके बाद से हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं कटोरी में। ये देखिए, इस तरह से हमें इसको मिक्स कर लेना है। उसके बाद से हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। फिर हमने यहाँ पे लिया है एक प्याज, जिनको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है और प्याज को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देते हैं स्पून की हेल्प से। ये देखिए, इस तरह से हमें मिक्स कर देना है। तो मसाला हमारा रेडी हो चुका है। हमने यहाँ पे लिया है भिंडी, दस पंद्रह भिंडी है जिनको हमने वॉश करके पोंछ लिया है और ये देखिए बीच से हम कट लगा रहे हैं इसमें। इसके बाद से उंगलियों से खोल के इसमें हम मसाले को भरेंगे। ये देखिए, अब थोड़ा थोड़ा करके हम मसाला इसमें भरेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है ये। और ये देखिए, हम एक और भिंडी को कट कर ले रहे हैं बीच से और इसमें मसाले को भर के हम दिखा रहे हैं आपको। इसी तरह से, इसी प्रोसेस से, सेम प्रोसेस से हमें सारे भिंडी को रेडी कर लेना है मसाला भर के। ये देखिए, इस तरह से हमने एक और रेडी कर लिया। इसी तरह से हमने सारा यहाँ पे रेडी कर लिया है। और यहाँ पे हमने पैन रख दिया है, पैन गरम हो चुका है। इसमें हम सरसों का ऑयल ऐड कर रहे हैं। ऑयल गरम हो चुका है। अब हम एक एक करके भिंडी को इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए, सारा रख दिया हमने और इसको ढक के स्टीम की हेल्प से पकाएंगे। तो ये देखिए, हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है। हमने यहाँ पे गैस का जो फ्लेम है बिल्कुल स्लो कर रखा था, क्योंकि स्टीम से ही पकता, अदरवाइज़ ये जल जाता तेज़ आंच पे। तो अब हम इसको फ्लिप कर देते हैं। इसके बाद से सिर्फ दो मिनट और पकाएंगे। ये देखिए, तो हमारा ये भिंडी पक के रेडी हो चुका है। अगर मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।